बस नमबर 10 यही वो बस थी जिसमें एक बड़ी ही दिलचस्प प्रेम कहानी परवान चड़ी थी एक लड़का और लड़की साथ बैठे हैं तब ही अचानक लड़का लड़की से कहता है तुम्हें पता है आज मैं अपनी मां से कहने वाला हूँ कि मुझे एक लड़की मिल गई है लड़की जिजगती है और पूछती है क्या मतलब कौन है वो लड़की लड़का धीरे से कहता है यही जो मेरे बगल में बैठी है ये लड़की थी दिल्ली की तीन बार मुख्यमंत्री के कमान संभालने वाली शीला दिक्षित जिन्होंने दिल्ली की सूरत बदली लड़का था विनोध दिक्षित विनोध कांग्रेस के बड़े नेता उमा शंकर दिक्षित के एक लोते बेटे थे इतना सुनकर सीला दिक्षित ने घर पहुँचते ही अपनी बहन को बताया कि विनोध ने उन्हें शादी के लिए प्रपोस किया है और वो खुशी से नाचने लगती है इनकी प्रेम कहानी की शुरुवात हुई अपने दोस्तों का जगड़ा सुलजाने से वो दोनों भी प्रेमी थे यही से इनकी बाच्ची शुरू हुई लेकिन शीला को विनोध का सोभाव कुछ पसंद नहीं था शीला को विनोध सोभाव से एरोगेंड लगते थे लेकिन उस दिन के बाच से दोनों बाते करने और समय बिताने का मौका कभी नहीं छोडते थे दोनों एक दूसरे को लव लेटर लिखते मज़े की बात ये रही कि विनोध उस वक्त पढ़ रहे थे और शीला से शादी करना चाते थे शीला जानती थी कि अगर घर पर बताऊंगी तो वो पूछेंगे कि लड़का क्या करता है और लड़का तो साथ में पढ़ रहा है जिसकी बस की टिकट भी शीला खुद खरीदा करती थी बारहाल दो साल बाद उनकी शादी हुई जिसमें बड़ा विवाद हुआ क्योंकि शीला ब्रामन नहीं थी इसके बाद विनोत को आईएस की परिक्षा में काम्याबी हासिल हुई वो पूरे भारत में नवे स्थान पर थे उनकी पोस्टिंग उत्तर परदेश में हुई ये थी देश की राजधानी की तीन बार सीम रही शीला दिक्षित की प्रेम कहानी ऐसे ही मज़ेदार कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले वीडियोज आपको टाइम पर मिल जाएं